हेलो एवरीवन, हम आज स्टडी करेंगे MORPHOLOGY OF FLOWERING PLANT। हम एनसीईआरटी को लाइन बाय लाइन स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे आपकी क्लास इलेवेंथ की सेकंड यूनिट का जो फर्स्ट चैप्टर है, that is called as the MORPHOLOGY OF FLOWERING PLANT। तो MORPHOLOGY होती क्या है बेटा? MORPHOLOGY का मतलब होता है study of form and feature of different plant organ like root, stem, leaves, flower, fruit, seed etcetera. जब इनको हम स्टडी करते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, MORPHOLOGY बोलते हैं, ठीक है। क्योंकि देखो हम जानते हैं कि प्लांट में डिफरेंट काइंड के क्या होते हैं, मतलब आपके जो मतलब ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है। प्लांट में डिफरेंट काइंड के क्या होते हैं, ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है। अब उन ऑर्गन्स की स्टडी को हम क्या बोलते हैं, MORPHOLOGY हम बोलेंगे, ठीक है। तो एंजियोस्पर्म, ठीक है, और फ्लावरिंग प्लांट जो होते हैं, इनके अगर हम देखा जाए तो इनमें क्या होता है कि एक्सटर्नल स्ट्रक्चर में या MORPHOLOGY के बेसिस के ऊपर बहुत लार्ज अमाउंट में क्या होती है, वेरिएशंस देखने को मिलती है, ठीक है। इसमें हर एक प्लांट की अपनी अपनी क्वालिटीज़ होती हैं, इसी चैप्टर में उसके बारे में हम स्टडी करेंगे, ठीक है। तो हम एनसीईआरटी को लाइन बाय लाइन स्टडी कर रहे हैं और कुछ हम क्या करेंगे कि यहाँ पे कुछ एडिशनल पॉइंट भी सेम टाइम पे डिस्कस कर लेंगे जो कि आपके नीट एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है कि wide range of structure of higher plant will never fail to fascinate us even though angiosperm show such a large diversity in external structure और MORPHOLOGY. They are all characterized by, इनमें क्या होते हैं, रूट प्रेजेंट होती है, स्टेम प्रेजेंट होती है, लीव्स प्रेजेंट होती है, फ्लावर प्रेजेंट होते हैं और फ्रूट प्रेजेंट होते हैं। तो in this chapter, in chapter 2 and 3 we have talk about the classification of plant के बारे में हम स्टडी कर चुके हैं। हमने जो है मतलब अगर क्लास आपकी क्लास 2 और क्लास 3 में आपने क्या पढ़ा था कि मतलब जो आपके चैप्टर नंबर 2 थे या चैप्टर नंबर 3 थे, वहाँ पे आपने 2 किंगडम क्लासिफिकेशन पढ़ी थी, 3 किंगडम क्लासिफिकेशन पढ़ी थी, 4 किंगडम क्लासिफिकेशन पढ़ी थी या 5 किंगडम क्लासिफिकेशन आपने पढ़ी है, ठीक है। तो वहाँ पे हम प्लांट के बारे में डिटेल में स्टडी कर चुके हैं। प्लांट में क्या होते हैं, कुछ आपके एल्गेज हैं, ठीक है, उसके बाद ब्रायोफाइट हैं, टेरिडोफाइट है, जिम्नोस्पर्म है और एंजियोस्पर्म है, डिफरेंट टाइप के डिवीजन्स होते हैं, हम प्लांट में स्टडी कर चुके हैं, ठीक है। उसके लिए आपको प्रीवियस नीट के जो है मतलब आपको वीडियोस देखने पड़ेंगे, ठीक है। तो for any successful attempt at classification and understanding the any higher plant, ठीक है, we need to know standard technical term, जैसे स्टैंडर्ड डेफिनेशन हमें पता होनी चाहिए। We also need to know about the possible variations in different part found as a adaptation of plant to their environment, ठीक है। अगर जैसे मान लो कि अगर हम किसी प्लांट के बारे में उसकी हायर लेवल पे अगर हम अंडरस्टैंडिंग करें, क्लासिफिकेशन करें, तो हमें क्या पता होना चाहिए, हमें प्लांट की टेक्निकल टर्म के बारे में पता होना चाहिए और साथ साथ में क्या है मतलब आपको क्या पता होना चाहिए कि मतलब प्लांट में कौन-कौन सी ऐसे करेक्टर्स या अडेप्टेशन देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो if you pull out a weed, ठीक है, if you pull out a weed you will see that all of them have root, stem and leaves, they may be bearing flower and fruit, ठीक है। ऑब्वियसली जब आप बीड को निकालोगे ना बेटा, तो वीड भी एक टाइप का एंजियोस्पर्म ही है। जब एंजियोस्पर्म है इसमें रूट भी होगी, स्टेम भी होगी, फ्लावर भी होंगे, लीव्स भी होंगे, डिफरेंट टाइप के जो मतलब उसमें जो मतलब पार्ट देखने को मिलते हैं, ठीक है। और the underground part of flowering plant that is called as the root system. यह रूट और उसकी ब्रांचेस को हम क्या बोलते हैं, रूट सिस्टम बोलते हैं। और stem and its branches is called as the shoot system, ठीक है। हम पढ़ेंगे सबके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहला जो ऑर्गन है आपका that is called as the root. देखो बेटा रूट में क्या होता है, देखो आपने एम्ब्रियो के बारे में डिटेल में डायग्राम स्टडी की होगी। एम्ब्रियो में क्या होता है बेटा कि जैसे ये उसमें क्या होते हैं, कॉटिलीडन्स जो होते हैं देखने को मिलते हैं। एम्ब्रियो में क्या होते हैं, कॉटिलीडन्स देखने को हमें मिलते हैं, ठीक है। और एक क्या होती है बेटा, एम्ब्रियोनल एक्सिस हमें देखने को मिलती है, ठीक है। ये क्या है आपके कॉटिलीडन। जनरली मैं यहाँ पे डाइकॉट के बारे में ही डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। The embryonal axis above the cotyledon is called as the, उसको हम क्या बोलेंगे, एपिकोटाइल बोलेंगे, ठीक है। That is called as the epicotyl, ठीक है। And embryonal axis below the cotyledon is called as the hypocotyl, ठीक है, हाइपोकोटाइल उसको हम बोलेंगे, ठीक है। और एपिकोटाइल जो होता है it reach to the, it lead to the plumule, plumule part of embryo, ठीक है। And this portion of hypocotyl lead to the radicle part of the embryo, ठीक है, रेडिकल पार्ट है, ठीक है। मैंने क्या बताया कि आपके एम्ब्रियो में क्या होता है, आपके डाइकोट सीड में क्या होते हैं, इसमें कॉटिलीडन प्रेजेंट होते हैं और एम्ब्रियोनल एक्सिस प्रेजेंट होती हैं। ऐसी axis above the, uh, cotyledon is called as the epicotyl and below the cotyledon is called as the hypocotyl, ठीक है। एपिकोटाइल लीड टू the आपके plumule part of the seed and हम जो है that is hypocotyl lead to the radicle part of the, uh, embryo, ठीक है, या radicle part of the seed बोलेंगे। तो रेडिकल से बेटा क्या होता है, एक रूट अराइज होती है, that root is called as the primary root. Radicle से जो रूट अराइज होती है उसको हम क्या बोलते हैं, प्राइमरी रूट, जो कि सॉइल के इनसाइड ग्रो करती है। और यही प्राइमरी रूट में क्या होती है, बहुत सारी आगे चल के ब्रांचेज हो जाती हैं। जैसे अगर इसमें क्या हुआ कि आपकी रूट अगर प्राइमरी रूट बन जाती है, अगर रूट आपकी प्राइमरी रूट बन जाती है तो उसको क्या होती है, इसमें डिफरेंट टाइप की ब्रांचेज होंगी। जैसे मान लो कि आपकी ये प्राइमरी रूट है, ठीक है, और ये प्राइमरी रूट में अगर ब्रांचेज हो जाएँगी, ठीक है, ये ब्रांचेज हो जाएँगी, इसको हम क्या बोलेंगे, सेकेंडरी ब्रांचेज बोलेंगे। उसके बाद हम इनको क्या करेंगे, टर्सरी ब्रांचेज होंगे, ठीक है, उसके बाद इसको हम क्वाटनरी ब्रांचेज बोलेंगे। तो Primary root and its branches होती है is commonly called as the tap root system. और टैप रूट सिस्टम जो होता है ये कॉन्ट्रास्टिंग फीचर होता है आपके डाइकॉट प्लांट का। किसका? डाइकॉट प्लांट का। किसका? डाइकॉट प्लांट का। और मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके नीट एग्जाम में। देखो कैसे, यहाँ पे बेटा देखो यहाँ लिखा हुआ है in majority of dicot plant direct elongation of radicle lead to formation of the primary root which grows inside the soil. It bear a lateral root of several order that are referred to as the secondary root आएंगी, टर्सरी रूट आएंगी, और primary root and its branches is called as the, उसी को हम बोलेंगे टैप रूट सिस्टम। और ये कहाँ देखा जाता है? ये आपके डाइकॉट में देखा जाता है। ये कौन, कौन से एंजियोस्पर्म में देखा जाता है? ये डाइकॉटिलिडन्स में देखा जाता है। एग्जाम्पल आपका यहाँ पे मस्टर्ड दे रखा है, ठीक है। तो टैप रूट सिस्टम कहाँ देखने को मिलता है? आपके मस्टर्ड में देखने को मिलता है, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है, देखो मोनोकॉट में अलग टाइप का सिस्टम है। बोले कि मोनोकॉट में क्या होता है बेटा, वहाँ पे जो रेडिकल से प्राइमरी रूट बन रही है, वहाँ पे जो प्राइमरी रूट कहाँ से बन रही है, आपकी रेडिकल से बन रही है। वो कैसी होती है, शॉर्ट लीव होती है, शॉर्ट लिव्ड होती है। और वो क्या होती है, वो डीजनरेट हो जाती है, डिस्ट्रॉय हो जाती है। और वहाँ पे क्या होता है कि बेस ऑफ स्टेम से लार्ज नंबर ऑफ रूट जो होती है ओरिजिनेट होती है, और इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, फाइब्रस रूट सिस्टम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फाइब्रस रूट सिस्टम बोलते हैं। देखो बेटा यहाँ पे कैसे, देखो लिखा है ना आपकी बुक में कि इन मोनोकॉट यहाँ पे क्या हो रहा है, प्राइमरी रूट जो होती है कैसी होती है, शॉर्ट लीव होती है, and it's replaced by large number of root, और these root originate from the base of the stem and constitute the fibrous root system as seen in the monocot plant. Monocot plant की कॉन्ट्रास्टिंग फीचर क्या है, वहाँ पे फाइब्रस रूट सिस्टम होता है। आपके वीट में, आपके राइस में, आपके मेज में क्या होता है, मतलब वहाँ पे प्राइमरी रूट वो कैसे थी, वो शॉर्ट लीव थी। जैसे मान लीजिए प्राइमरी रूट थी, ये क्या होगी बेटा, ये सारी की सारी प्राइमरी रूट जो होगी ये डिस्ट्रॉय होगी, ठीक है। ये डिस्ट्रॉय होगी तो बोलने का मतलब क्या है कि बेस ऑफ स्टेम से बहुत छोटी छोटी रूट्स जो होती हैं अराइज होती हैं, इन्हीं रूट को हम क्या बोलते हैं, आपकी फाइब्रस रूट सिस्टम बोलेंगे। क्या बोलेंगे हम, फाइब्रस रूट सिस्टम बोलेंगे, जो कहाँ पाया जाता है, आपके, आपके मोनोकॉट में पाया जाता है, वीट में पाया जाता है, राइस में पाया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ से एक क्वेश्चन कैसे बना आपका कि टैप रूट सिस्टम किस में पाया जाता है, डाइकॉट में पाया जाता है। और डाइकॉट के बारे में आपको पता होना चाहिए कि डाइकॉट में क्या होता है, मस्टर्ड वगैरह आते हैं, सोयाबीन वगैरह आती है, ठीक है। उसके बाद ब्लैक ग्राम वगैरह जो होते हैं सारे डाइकॉट में आते हैं। और आपकी फाइब्रस रूट सिस्टम कहाँ पाया जाता है, आपके जो है मतलब मोनोकॉट प्लांट में पाया जाता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे तो चलो हमने कर लिया। तीसरा सिस्टम है बेटा यहाँ पे adventitious root system, adventitious root system. तो यहाँ पे क्या होता है कि रूट जो होती है वो रेडिकल से नहीं राइज करती है, वो अदर पार्ट ऑफ प्लांट जो है मतलब राइज करती है। तो in some plant root arise from a part of plant other than the radicle that is called as the एडवेंटिशियस रूट। और मेन फंक्शन क्या होते हैं एडवेंटिशियस रूट में? देखो यहाँ पे जो आपके मैं एडवेंटिशियस रूट जो होती है ना बेटा, यहाँ पे क्या होता है, एडवेंटिशियस रूट का जो मेन काम क्या है, सपोर्ट प्रोवाइड करना होता है, ठीक है, ये आपका फूड को भी स्टोर करती है, ठीक है। उसके बाद ये रेस्पिरेशन में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, हम पढ़ेंगे इनके बारे में, ठीक है, पढ़ेंगे इनके बारे में। लेकिन एडवेंटिशियस रूट कहाँ पाई जाती है? आपके ग्रास में, याद रखना आपने, दिया हुआ आपकी बुक में, इन ग्रासेज में, ठीक है। उसके बाद मॉन्स्टेरा में और बनियान ट्री में क्या होती है, एडवेंटिशियस रूट जो होती है देखने को मिलती है, ठीक है। उसके बाद क्या है कि रूट के मेन फंक्शंस क्या होते हैं, what is the main function of root system that is found in the plant. Number one आपकी बुक में दे रखा है कि रूट सिस्टम जो होती है absorption of water and minerals होती हैं, ये सॉइल से एब्जॉर्ब करती हैं। Anchorage to plant part, plant part को अटैचमेंट में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ये रिजर्व फूड मटेरियल को भी स्टोर करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और ये कुछ प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर को सिंथेसाइज करने में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। ये प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर को सिंथेसाइज करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जैसे देखो ना, देखो यहाँ पे एनसीईआरटी को कि यहाँ पे main function of root system जो होते हैं that is absorption of water and mineral from the soil, providing the proper anchorage to plant part, storing the reserve food material and synthesis of plant growth regulator, ठीक है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। नीचे आपकी डायग्राम में क्या दे रखा है, देखो टैप रूट सिस्टम दे रखा है, उसके बाद आपका फाइब्रस रूट सिस्टम दे रखा है और एडवेंटिशियस रूट सिस्टम दे रखा है, ठीक है। आपने याद रखना है कि टैप रूट सिस्टम में क्या होता है, primary root and its branches is called as the tap root system, जो कि डाइकॉट का क्या है, कॉन्ट्रास्टिंग फीचर है, डाइकॉट में टैप रूट पाई जाती है। मोनोकॉट में क्या होता है, फाइब्रस रूट सिस्टम होता है, बहुत सारी जो रूट्स होती हैं स्टेम के बेस से जो होती हैं अराइज होती हैं। और थर्ड क्या है बेटा, that is adventitious root, जब रूट आपकी अदर देन रेडिकल से अराइज होती है that is called as the adventitious root हम इसको बोलते हैं, ठीक है। उस, उसके बाद देखो कि यहाँ पे रीजन ऑफ रूट क्या होते हैं, देखो आपके रीजन दे रखे हैं कि रूट जो होती है ना बेटा वो नीचे से क्या होती है, कवर की जाती है एक थिम्बल लाइक स्ट्रक्चर से। देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पे थिम्बल लाइक स्ट्रक्चर जो होता है प्रेजेंट है, उसको हम क्या बोलते हैं, रूट कैप बोलते हैं, रूट कैप बोलते हैं। और इसका दूसरा नाम जो है, दूसरा नाम जो है इसका क्या है, कैलिप्ट्रा भी इसको हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम, कैलिप्ट्रा भी इसको हम बोलते हैं, याद रखना है, ठीक है। इस रूट कैप को हम क्या बोलते हैं, कैलिप्ट्रा भी इसको हम बोलते हैं, ठीक है। अब बोलता है यहाँ पे क्या है कि ये जो रूट कैप है ना बेटा, ये क्यों प्रेजेंट होती है, अगर प्रेजेंट है तो इसके फंक्शंस क्या होते हैं। ये क्या करती है कि आपके रूट के टिप को, रूट के टिप को क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है। It protect the Tender apex of root as it makes its way through the soil. ठीक है, ये क्या करती है कि रूट के टिप को क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है। आपकी रूट जो होती है, रूट कैप जो होती है, ये एपीफाइट में याद रखना, इसमें क्या होती है, ये एपीफाइट्स में क्या होती हैं, ये एब्सेंट होती हैं। एपीफाइट्स क्या होते हैं, ऐसे प्लांट जो दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो करते हैं, जैसे ऑर्किड हो गया, ये ऐसे प्लांट होते हैं जो कि मतलब दूसरे प्लांट में क्या होते हैं, ग्रो करते हैं। पैरासाइट यानी कस्कुटा हो गया, रेफ्लेशिया हो गया, मिसल्टो हो गया, बिस्कम वगैरह, ये सारे क्या है मतलब पैरासाइट्स होते हैं। तो इनमें भी क्या होती है, ये रूट कैप जो होती है एब्सेंट होती है। हाइड्रोफाइट ऐसे प्लांट जो कि मतलब पानी में पाए जाते हैं, एक्वेटिक हैं, जैसे पिस्टिया है, लेमना है, ठीक है, इशोर्निया है, इनमें क्या होता है, रूट कैप की जगह क्या होती है, रूट पॉकेट प्रेजेंट होती है, ठीक है, और वो बैलेंसिंग का काम करती है। और माइकोराइजल रूट, जैसे आपकी पाइनस की जो रूट होती है, माइकोराइजा जहाँ पे होते हैं, पाइनस रूट जो होती है उसमें क्या होते हैं, माइकोराइजा प्रेजेंट होता है, तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे भी रूट कैप जो होती है एब्सेंट होती है, ठीक है। तो मेन काम क्या है, मेन काम आपके रूट का क्या है, इसको जो है मतलब रूट का जो मेन काम क्या है कि आपके रूट, रूट एपिकल मेरिस्टम को प्रोटेक्ट करना, ठीक है। अब देखो यहाँ पे रूट कैप के बाद क्या आता है, यहाँ पे आता है आर ए एम, रैम, यानी कि region of root apical meristem, ठीक है। अब यहाँ पे होता क्या है, रूट एपिकल मेरिस्टम में सेल्स की क्या क्वालिटी होती है, रूट एपिकल मेरिस्टम में क्या होते हैं कि यहाँ के सेल्स होते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, अ, जो है आपके नीट के लिए, कि यहाँ पे सेल्स जो होते हैं कैसे होते हैं, वेरी वेरी स्मॉल होते हैं, थिन वॉल्ड होते हैं, उनमें डेंस साइटोप्लाज्म होता है या प्रोटोप्लाज्म होता है, और ये कॉन्टीन्यूसली डिवाइड करते रहते हैं, इसलिए इनको हम क्या बोलते हैं, मेरिस्मेटिक रीजन बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, मेरिस्मेटिक रीजन बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद इसके बाद जो रीजन आएगा that is called as a region of elongation, जो कि आपकी यहाँ पे क्या होगी, सेल्स में रैपिड इलोंगेशंस होगी, एनलार्जमेंट होगी, और यही आपकी रूट की लेंथ में, अ, में इंक्रीज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, ग्रोथ ऑफ रूट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। इसी को हम क्या बोलते हैं, रीजन ऑफ इलोंगेशन बोलते हैं, ठीक है। और सेल ऑफ इलोंगेशन जोन जो होते हैं ये क्या करते हैं, फिर आगे चल के मैच्योर हो जाएँगे, डिफ्रेंशिएट हो जाएँगे और एक स्पेसिफिक फंक्शन जो होते हैं ये परफॉर्म करेंगे। That's why it is called as a region of maturation, region of maturation. इसमें क्या होगा, रीजन ऑफ मैच्योरेशन में क्या होगा, कुछ सेल्स होते हैं आपके एपिडर्मिस बनाएँगे, कुछ जो है मतलब कॉर्टेक्स बनाएँगे, से कुछ जो है मतलब आपके एंडोडर्मिस बनाएँगे, कुछ जो है मतलब पेरिसाइकल बनाएँगे, कुछ जो है बनाएँगे आपके, अ, रेडियल, अ, इसमें जाइलम बनेगा, कुछ में फ्लोएम बनेगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि हर एक सेल इस रीजन में क्या हो रहा है, मैच्योर हो रहा है, स्पेशलाइज हो रहा है to perform a particular function, and this region is called as the region of maturation. और यहाँ पे क्या बनते हैं, रूट हेयर भी बनते हैं, और रूट हेयर्स क्या होते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये यूनिसेलुलर इलोंगेशन होती है, यूनिसेलुलर होते हैं, और इनका मेन काम क्या है, कि ये वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं, मिनरल्स को एब्जॉर्ब करते हैं फ्रॉम the soil. और रूट हेयर जो होते हैं they are absent in mycorrhizal root, very very important. Root hair जो होते हैं वो माइकोराइजल रूट में क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं। देखो आपकी एनसीईआरटी क्या बोलती है कि यहाँ पे अगर देखा जाए root is covered by, root is covered by ये थिम्बल या मतलब cap like structure that is called as the root cap. यहाँ पे हमने रूट कैप के बारे में बात कर लिया। ये क्या करती है, protect the tender apex of the root as it makes its way through the soil. Uh, a few millimeter above root cap के ऊपर क्या होता है, रीजन ऑफ मेरिस्मेटिक एक्टिविटी होती है। और सेल ऑफ this reason जो होते हैं they are very small, thin walled होते हैं, विद डेंस प्रोटोप्लाज्म होता है और दे डिवाइड रिपीटली, ठीक है। सेल प्रॉक्सिमल टू रीजन, इसके आगे वाला जो रीजन होगा उसमें क्या होगा, मतलब रैपिड इलोंगेशन होगी, इनलार्जमेंट होगी और responsible for growth of root in length. और इसी को हम क्या बोलते हैं, that is called as the region of elongation. और सेल ऑफ इलोंगेशन जोन जो होते हैं ग्रेजुअली डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं, मैच्योर हो जाते हैं, ठीक है, और वो फिर एक नई जोन बनाते हैं इसके साथ वाली, that is called as the region of maturation हम बोलते हैं। और फ्रॉम this regions क्या होते हैं, कुछ एपिडर्मल सेल्स होते हैं वो very fine delicate thread like structure called as the root hair जो होते हैं मतलब वो बनाते हैं। और these root hair जो होते हैं एब्जॉर्ब करते हैं water and minerals from the soil, water and minerals from the soil जो होते हैं मतलब वो एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है, आपने याद रखना है। उसके बाद क्या होता है कि रीजन ऑफ मैच्योर सेल्स क्या करते हैं, ये जो है इनमें कोई फर्दर चेंज नहीं होता है, ये बोलते हैं कि यहाँ पे इम्परमेबल टू वाटर होते हैं और ये प्लांट को अटैचमेंट करने में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ये अलग बात है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमने दूसरा तीसरा टॉपिक यहाँ पे आता है मॉडिफिकेशन ऑफ द रूट. देखो नॉर्मली क्या होता है ना बेटा कि आपकी रूट जो है ना, वो रूट जो है उसका मेन या प्राइमरी फंक्शन जो है ना बेटा क्या है, उसका पानी और वाटर को, मिनरल्स को क्या करना है, एब्जॉर्ब करना है। लेकिन जब आपकी रूट जो है इन फंक्शन को छोड़ के कोई और काम कर रही है, that is called as the modification of the root. तो रूट इन सम प्लांट्स होती हैं वो अपनी शेप चेंज कर देती है और स्ट्रक्चर क्या करती है, चेंज करती है और मॉडिफाई कर देती है to perform function other than the absorption and conduction of water and minerals. वो क्या करती है कि वाटर को कंडक्ट करने का, मिनरल्स करने से क्या करती है, अदर फंक्शन जो होती है वो परफॉर्म करती है, ठीक है। जैसे ये फूड को स्टोर करने का काम करेगी, ठीक है, स्पोर्टिंग में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी, रेस्पिरेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ये आपने याद रखना है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे tap root of, tap root of carrot, very very important, carrot, turnip, ठीक है, and adventitious root of sweet potato and asparagus भी इसमें आ जाता है। वो क्या करती हैं, वो स्वोलन हो जाती हैं, स्वोलन हो जाती हैं और क्या करती हैं, वो फूड स्टोर करती है। देखो कैसे आपकी बुक में दी है अभी वो डायग्राम यहाँ पे एनसीईआरटी में देखो, यहाँ पे, यहाँ पे जो है मतलब आप देख सकते हो कि कैरेट को देख सकते हो आप, यहाँ पे टर्निप को देख सकते हो, स्वीट पोटैटो को देख सकते हो। ये जो शेप दे रखी है ना बेटा, जैसे टर्निप की जो शेप है, टर्निप की जो शेप है वो कैसी है, नेपीफॉर्म रूट है। ये कौन सी है, नेपीफॉर्म टैप रूट है। यहाँ पे फूड स्टोर हो रहा है।
कैरेट जो है ना बेटा ये कॉनिकल टैप रूट है, यहाँ पे भी फूड स्टोर हो रहा है। स्वीट पोटैटो क्या है बेटा, स्वीट पोटैटो जो है ट्यूबरस रूट है, ट्यूबर लाइक है, ये भी फूड स्टोर कर रही है। और आपकी एस्पेरेगस भी क्या करती है, ये आपने याद रखना कि कौन सी टैप रूट है और कौन सी एडवेंटिशियस रूट है। तो आपकी कैरेट हो, टर्निप हो, ठीक है, ये जो होती हैं मतलब कैसी हैं, जैसे कैरेट, टर्निप और आपकी एक और होती है जो रेडिश होती है, उसमें भी क्या होता है फ्यूजीफॉर्म शेप में होती है, वो सारी की सारी क्या है टैप रूट है, वो फूड स्टोर कर रही हैं। लेकिन आपकी एडवेंटिशियस रूट कौन सी है, एस्पेरेगस और स्वीट पोटैटो जो होती है ये भी फूड स्टोर करने का जो है मतलब काम करती हैं। तो एक फंक्शन तो आ गया फूड को स्टोर करने का, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि आपने बनियान ट्री में, बनियान ट्री में ये जो स्ट्रक्चर देखे हुए हैं, ये सारे स्ट्रक्चर जो हैं आपने देखे हुए हैं ना बेटा, ये सारे स्ट्रक्चर्स के हैं, ये प्रॉप रूट हैं, ये क्या हैं, ये प्रॉप रूट हैं। और जैसे ये इनका मेन काम क्या होता है, इनका मेन काम क्या होता है, सपोर्टिंग प्रोवाइड करना है, सपोर्ट प्रोवाइड करना है। तो यहाँ पे क्या लिखा है कि have you ever wonder and what those hanging structure support the banyan tree, ये कौन से हैं, प्रॉप रूट हैं। और सिमिलर जैसे आपकी प्रॉप रूट क्या करती हैं, ये सपोर्टिंग करने का काम करती है, सपोर्ट प्रोवाइड करती हैं। इसी तरह की होती हैं आपकी मेज़ में, जैसे मेज़ का अगर प्लांट है ना बेटा, उसके जैसे ये मेज़ का मान लो प्लांट है, ठीक है, इसके लोअर नोड से क्या होती हैं, ऐसी तिरछी या ओब्लिक रूट निकलती हैं जो क्या करती हैं कि इसको सपोर्ट करने का काम करती हैं। उनको हम क्या बोलते हैं, स्टिल्ट रूट बोलते हैं, स्टिल्ट रूट हम बोलते हैं। तो similarly the stem of maize and sugar cane have supporting root coming out of the lower node of the stem और these are called stilt root बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्टिल्ट रूट। याद रखना आपने कि फर्स्ट काम क्या था रूट का, आपका स्टोरेज का काम कर रही है, उसके बाद सपोर्टिंग का काम कर रही है, और तीसरा क्या है बेटा यहाँ पे in some plant such as Rhizophora, Henricia भी इसमें आता है। यहाँ पे क्या होता है, ये ऐसे प्लांट है ना बेटा, ये वहाँ ग्रो करते हैं जहाँ पे स्वैम्पी एरियाज होते हैं, और जहाँ स्वैम्पी एरियाज होते हैं वहाँ पे क्या होता है कि मतलब ऑक्सीजन की कमी होती है, तो ऑक्सीजन के गैसेस को एक्सचेंज करने के लिए यहाँ पे स्पेसिफिक टाइप की रूट प्रेजेंट होती है, और that is called as the pneumatophore, that is called as the pneumatophore, जो कि ऑक्सीजन फॉर रेस्पिरेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। आपकी दिखाई हुई है, ये आपकी कौन सी है, ये आपकी जो है मतलब राइजोफोरा जो है मतलब यहाँ पे दिखाई हुई है, ठीक है। तो मेरा बोलने का मतलब क्या है कि आपने रूट के बारे में कंप्लीट स्टडी कर लिया, ठीक है। रूट में आपने क्या पढ़ा, टैप रूट सिस्टम के बारे में स्टडी किया। टैप रूट सिस्टम मतलब कहाँ पाया जाता है, आपके डाइकॉट में पाया जाता है। फाइब्रस रूट सिस्टम जो होता है आपके मोनोकोट, वीट, राइस, मेज वगैरह में पाया जाता है। और एडवेंटिशियस रूट कहाँ पाया जाता है, आपका ग्रास, मॉन्स्टेरा, बनियान ट्री में जो है मतलब एडवेंटिशियस रूट पाई जाती हैं। उसके बाद हमने रीजन ऑफ रूट के बारे में स्टडी किया, जिसमें हमने रूट कैप के बारे में स्टडी किया, उसको हम कैलिप्ट्रा भी बोलते हैं। रीजन ऑफ मेरिस्मेटिक एक्टिविटी के बारे में स्टडी किया, रीजन ऑफ इलोंगेशन के बारे में स्टडी किया और रीजन ऑफ मैचुरेशन के बारे में हमने स्टडी किया, ठीक है। उसके बाद हमने मॉडिफिकेशन ऑफ रूट के बारे में पढ़ा। कुछ रूट्स होती हैं स्टोरेज का काम करती है, सपोर्ट का काम करती है, रेस्पिरेशन का काम करती है। स्टोरेज में टैप रूट किस में आती है आपकी, टर्न टर्निप या आपकी कैरेट जो होती हैं स्टोरेज का काम कर रही है। एडवेंटिस रूट जो होती हैं स्वीट पोटैटो की, एस्पेरेगस की जो है मतलब वो भी स्टोरेज का ही काम कर रही हैं। लेकिन आपने याद रखना है कि कैरेट कैसी होती है, सी से कैरेट, सी से कोनिकल शेप होती है, ठीक है। टर्निप में कैसी होती है, नेपी फॉर्म होती है, नेपी फॉर्म होती है उसकी शेप। और फ्यूजी फॉर्म भी आपकी टैप रूट है जो कि रेडिश में पाई जाती है। और ट्यूबरस जो होती है आपकी कैसी होती है, स्वीट पोटैटो ट्यूबरस रूट पाई जाती है, ठीक है। स्पोर्ट में प्रॉप रूट का मेन इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है। स्टिल्ट रूट में जो आपका मतलब जो अभी स्पोर्ट का ही काम करती है। प्रॉप रूट में आपकी बनियान ट्री आ गया और मेज़ और शुगर केन जो आपकी स्टिल्ट रूट में आ गई, ठीक है। और न्यूमेटोफोर्स कहाँ आते हैं बेटा, ये आपके राइजोफोरा में जो है न्यूमेटोफोर के बारे में हमने स्टडी किया। ये कैसी रूट्स होती हैं आपकी जो मतलब गैसेज एक्सचेंज में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। उसके बाद और भी रूट होती हैं जो कि जैसे आपकी असिमिलेटरी रूट होती हैं, ऐसी रूट जो कि मतलब फोटोसिंथेसिस में क्या करती है, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ऐसा तो आपने सुना होगा कि जैसे आपकी ट्रैपा जो होती है, ट्रैपा है या टीनोस्पोरा, ठीक है, टीनोस्पोरा जो है ये ऐसी रूट है जिनमें क्या होता है, स्मॉल अमाउंट ऑफ क्लोरोफिल होता है और ये क्या करेंगे, फोटोसिंथेसिस कर सकती हैं। जब फोटोसिंथेसिस कर सकती हैं तो ऑब्वियसली क्या करेंगी, फिर ये आपकी असिमिलेटरी रूट्स होगी। ये कौन सी होगी, असिमिलेटरी रूट्स जो मतलब ये होती हैं, ठीक है। तो हमने रूट के बारे में कंप्लीट स्टडी कर लिया, ठीक है। उसके बाद आता है आपका स्टेम। स्टेम क्या होता है, देखो स्टेम जो है हमने क्या पढ़ा, हमने एम्ब्रियो के बारे में डिटेल में स्टडी कर लिया। हमने पढ़ा कि एम्ब्रियो में क्या होता है कि वहाँ पे आपके कॉटिलिडन्स प्रेजेंट होते हैं, प्लम्यूल प्रेजेंट होता है, रेडिकल प्रेजेंट होता है और stem is the ascending part of the axis. Stem क्या है बेटा, असेंडिंग पार्ट है आपकी एक्सिस का, जिसमें ब्रांचेस प्रेजेंट होती है, लीव्स प्रेजेंट होती है, फ्लावर प्रेजेंट होते हैं, फ्रूट प्रेजेंट होते हैं। और ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है, ये प्लम्यूल से जो मतलब ओरिजिनेट होती है। कहाँ से होती है, प्लम्यूल पार्ट ऑफ एम्ब्रियो से क्या करती है, ये जर्मिनेट होती है आपकी स्टेम। अब मेन क्या है कि स्टेम के ऊपर क्या होता है बेटा, यहाँ पे नोड्स एंड इंटरनोड जो होते हैं स्टेम्स के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। देखो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आपका डायग्राम दे रखा है कि स्टेम में क्या होता है कि नोड्स होते हैं और इंटरनोड जो है मतलब प्रेजेंट होते हैं। अब नोड क्या होता है, नोड ऐसा एरिया है, ऐसा एरिया है जहाँ से क्या होता है एक लीफ जो है मतलब अराइज होता है, ठीक है। और दो नोड के बीच में जो डिफरेंट डिस्टेंस है उसको हम क्या बोलेंगे, that is called as the internode. क्या बोलेंगे उसको हम, इंटरनोड उसको हम बोलेंगे, ठीक है। The node कौन सा रीजन है जहाँ से आपकी लीव्स होती हैं, अराइज होती हैं, distance between two node is called as the internode बोलेंगे। स्टेम कैसी होती है बेटा, देखो अगर स्टेम आपकी यंग है, अगर स्टेम आपकी यंग है तो ये कैसी होती है, ग्रीन होती है, लेकिन जैसे ये मैच्योर हो जाएगी तो ये वुडी और डार्क ब्राउन में ये चेंज हो जाती है, ठीक है।
और अगर देखा जाए तो स्टेम का काम क्या होता है, स्टेम का मेन काम क्या होता है, अपनी ब्रांचेस को स्प्रेड करना, अपने लीव्स बियर करना, फ्लावर बियर करना। देखो आपने देखा होगा फ्रूट बियर करना। उसके बाद जो मतलब अगर देख सकते हो तो ये वाटर को कंडक्ट करने का काम करती है, मिनरल्स को कंडक्ट करने का काम करती है, और जो लीफ ने फोटोसिंथेसिस करके जो चीज़ें बनाई है, जो सुक्रोज बनाई है, जो स्टार्च बनाई है, उसको भी कंडक्शन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। कुछ स्टेम जो होती हैं, अब हमने क्या पढ़ा कि रूट का जो मेन काम क्या है कि वाटर को एब्जॉर्ब करना होता है, मिनरल्स को एब्जॉर्ब करना होता है। वैसे स्टेम का मेन काम तो वही है कि ब्रांचिंग फ्रूट बियर करती है, लेकिन कई बार क्या करती है, ये भी फूड स्टोर करती है, ये भी सपोर्ट में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ये भी प्रोटेक्शन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, और ये रिप्रोडक्शन या वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, याद रखना है। अब स्टेम में क्या होता है, अब यहाँ पे दो टाइप के बड प्रेजेंट होते हैं। Number one is called as the terminal bud and second one is called as the axillary bud. देखो यहाँ पे ग्रीन कलर का जो दे रखा है ना बीच में, ये क्या है, एक्सिल ऑफ, जैसे मान लो ना कि जैसे ये आपका प्लांट है, ये आपका प्लांट है और यहाँ से जो मतलब लीफ जो है मतलब अराइज हो रहा है, तो इसकी जो पोजीशन होती है इसको हम बोलते हैं एक्सिल, और जहाँ पे जो बड होगा उसको हम बोलेंगे एक्सिलरी बड, हम उसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको हम, एक्सिलरी बड हम बोलेंगे, ठीक है। और जो बड आपके टर्मिनल पोजीशन में प्रेजेंट होगा that is called as the terminal bud होगा, ठीक है। बड क्या होता है बेटा, एक कंपैक्ट और कंडेंस्ड अनडेवलप जो आपकी यंग शूट होती है, जिसमें क्या होता है ग्रोइंग पॉइंट होता है। जैसे एक बड में अगर देखा जाए ना तो आपकी जो होती है कंडेंस शूट होती है, ठीक है, और इसको जो मतलब यंग लीफ के द्वारा जो होता है मतलब सराउंड किया जाता है, ठीक है। और लार्जेस्ट बड जो होता है ना, अगर देखा जाए तो लार्जेस्ट बड का एग्जाम्पल आपका कैबेज है। कौन सा है, कैबेज आपकी जो है मतलब लार्जेस्ट बड का जो है मतलब एग्जाम्पल है, याद रखना। Cabbage is called as the largest bud, उसको हम बोलते हैं, that is also called as the पत्ता गोभी हम बोलते हैं। तो देखो अब स्टेम के बारे में क्या है यहाँ पे, स्टेम बोलता है कि what are the feature that distinguish stem from the root. Stem क्या है, आपकी असेंडिंग पार्ट है, हमें पता है कि स्टेम क्या होती है, ये असेंडिंग पार्ट होती है, ठीक है। This is the ascending part of the axis bearing branches, leaves, flower and fruit. It develop from the plumule of the embryo of germinating seed और seed bear node and internode. Region of the stem where leaves are borne is called as the node, और नोड्स के बीच में जो डिस्टेंस होगा उसको हम इंटरनोड बोलेंगे। स्टेम के पास क्या होगा, बड होगा जो कि टर्मिनल भी हो सकता है, एक्सिलरी भी हो सकता है। स्टेम जो होती है जनरली ग्रीन होती है जब यंग होती है, और लेटर जो होती है वुडी बन जाती है जब ये डार्क ब्राउन इन कलर होती है। मेन फंक्शन क्या है बेटा, spreading out branches bearing leaves, flower, fruit, conduct water, mineral and photosynthesise. Some stem जो होती है they perform function of storage of food, ठीक है, support, protection and vegetative propagation में भी इंपॉर्टेंट रोल ये प्ले करती है, ठीक है। चलो क्वेश्चन तो यहाँ से आपका बनता है मॉडिफिकेशन ऑफ द स्टेम, ठीक है। आपकी न्यू एनसीईआरटी में ये मॉडिफिकेशन नहीं दिया है, लेकिन हम इसको स्टडी करेंगे कि मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम। मैंने क्या बोला कि स्टेम का जो कई बार क्या करती है वो और फी फंक्शंस होती है इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है।
जैसे जैसे स्टेम जो होती है ये मॉडिफाई हो जाती है टू परफॉर्म डिफरेंट फंक्शन। जैसे अंडरग्राउंड ऑफ स्टेम, देखो अगर आपको स्टेम को डिवाइड करना ना बेटा, तीन में डिवाइड कर दो, एक तो टोटली ही अंडरग्राउंड होगी, एक क्या होगी थोड़ी सी मतलब सब एरियल होगी, ठीक है, और एक ऐसी होगी एरियल होती है, ठीक है। तो जो अंडरग्राउंड स्टेम है ना बेटा, पोटैटो की, ठीक है, या जिंजर की, टर्मरिक की, ठीक है, जिमीकंद जो होता है, कोलोकेशिया जो होते हैं, ये सारी की सारी क्या करती हैं, ये फूड स्टोर करने का काम करती है, ठीक है। तो यहाँ पे अंडरग्राउंड स्टेम जो होती है that is a potato. देखो sweet potato is a adventitious root की मॉडिफिकेशन है, लेकिन जो पोटैटो है that is the modification of the stem. Ginger जो है ये भी क्या करती है, फूड को स्टोर करने का काम कर रही है। टर्मरिक जो होती है ये भी फूड को स्टोर करने का काम कर रही है। जिमीकंद जो होती है ये भी आपके फूड को स्टोर करने का काम कर रही है। कोलोकेशिया जो होती है ये भी आपके फूड को स्टोर करने का काम कर रही है इन देम, इसलिए क्या बोलते हैं उसको, मॉडिफिकेशन ऑफ the stem हम बोलते हैं, ठीक है। और उसके बाद साथ साथ में क्या करते हैं बेटा, ये they also act as organ of perennation to tide over condition unfavourable for growth. बोलने का मतलब क्या है कि जब कंडीशंस होती हैं अनफेवरेबल हो जाती हैं तो ये उन कंडीशंस को पार करने के लिए, टाइड ओवर करने के लिए क्या करती हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जैसे स्टेम मॉडिफिकेशन अगर देखा जाए आपकी जो मतलब ऑफ पोटैटो को हम ट्यूबर भी बोलते हैं, जो भी आपके वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जैसे आपने तो पोटैटो देखोगे ना बेटा, यहाँ पे पोटैटो होते हैं, इसमें क्या होते हैं, आइज़ ऑफ पोटैटो, ठीक है। आइज़ ऑफ पोटैटो क्या होते हैं, ये बड होते हैं जो कि इसकी जो मतलब वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। यहाँ पे एक बड होगा जिसको सराउंड किया जाएगा एक स्केली लीव्स के द्वारा, that is called as the जो मतलब eyes of potato and bud is called as the adventitious bud, जो कि वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद राइजोम भी एक टाइप की क्या होती है, अंडरग्राउंड स्टेम होती है। जैसे राइजोम है ना, तो राइजोम क्या होगी, वो भी एक अंडरग्राउंड, जैसे मान लो सॉइल है, सॉइल के अंदर क्या होती है, राइजोम है, ठीक है। ये राइजोम है, इससे रूट जो है एडवेंटिशियस रूट जो अराइज हो रही है, ये राइजोम जो होती है ये भी एक टाइप की स्टेम होती है, ठीक है। ये भी एक टाइप की स्टेम होती है, लेकिन कैसी होती है, अंडरग्राउंड होती है, जो कि हॉरिजॉन्टली सॉइल के नीचे ग्रो करती है। इसके पास नोड और इंटरनोड हो सकते हैं, इसके पास नोड्स और इंटरनोड होते हैं, तभी तो स्टेम है। स्केली लीव्स होती हैं, आपके बर्ड्स प्रेजेंट होते हैं, जिंजर आपका कॉमन एग्जाम्पल है, राइजोम बोलते हैं उसको हम, ठीक है। ये टर्मरिक भी क्या है, आपकी राइजोम ही है, ये एग्जाम्पल है, ये भी आपकी वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में क्या करती है, मतलब जो मतलब आपकी जो मतलब हेल्प करती है। तो राइजोम क्या है, ये अंडरग्राउंड हॉरिजॉन्टल स्टेम है जिसके पास क्या है आपके जो मतलब लीव्स प्रेजेंट है, ठीक है, लीव्स, स्केली लीव्स प्रेजेंट होते हैं। उसके बाद इसके पास क्या होता है कि मतलब आपके नोड्स प्रेजेंट होते हैं, इंटरनोड प्रेजेंट होते हैं, और ये भी वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। तो हमने ट्यूबर के बारे में पढ़ लिया, ट्यूबर कहाँ पाए जाते हैं, पोटैटो में पाए जाते हैं। राइजोम कहाँ पाए जाते हैं आपके, जैसे जिंजर में पाया जाएगा और टर्मरिक में राइजोम पाए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर कोलोकेशिया, कचालू जिसको हम बोलते हैं <clears throat> या आपके जो मतलब <clears throat> अमोर्फोफेलिस लार्जेस्ट फ्लावर है, स्टेम जो होते हैं वहाँ पे बोलते हैं कि कोलोकेशिया और अमोर्फोफेलिस में भी क्या होता है कि वहाँ पे भी स्टेम की मॉडिफिकेशंस होती है, उसको हम क्या बोलते हैं बेटा, कॉर्म्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कॉर्म्स बोलते हैं, ठीक है। और ये भी क्या करती है, ये वेजिटेटिव प्रोडक्शन में भी हेल्प करती है, लेकिन साथ साथ में बेटा ये फूड भी स्टोर करने का काम करती है, फूड भी स्टोर करने का काम करती है। कॉर्म कैसी होगी, अनब्रांच्ड होगी, ठीक है, स्फेरिकल होगी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, और साथ में वर्टिकल होगी, वर्टिकल होगी, वर्टिकल अंडरग्राउंड स्टेम है, वर्टिकल अंडरग्राउंड स्टेम है। लेकिन आपकी जो राइजोम है ना बेटा वो हॉरिजॉन्टल अंडरग्राउंड स्टेम है, याद रखना। वो कहाँ होती है, आपके टर्मरिक में होती है और आपके जिंजर में राइजोम पाए जाते हैं। लेकिन आपके जो कोलोकेशिया अमोर्फोफेलिस में क्या होते हैं, कॉर्म पाए जाते हैं, जो कि ये भी वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, लेकिन वो वर्टिकल अंडरग्राउंड स्टेम होती है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, टेंड्रिल्स भी होते हैं। टेंड्रिल्स होते हैं, जैसे मैंने क्या बताया कि आपका जैसे मान लो कि ये लीफ है, इसके एक्सिल में क्या होता है, बड प्रेजेंट होता है। अगर ये बड जो होता है ना बेटा, ये अगर बड है, ठीक है, ये बड जो होता है ऐसे क्वाइल स्ट्रक्चर बनाएगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, स्टेम टेंड्रिल्स बोलते हैं, जो क्या करते हैं एक्सिलरी बड से जो मतलब अराइज होता है। और ये कैसे होते हैं, ये पतले होते हैं, स्पाइरली क्वाइल्ड होते हैं, और ये प्लांट को, प्लांट को क्लाइंब करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जैसे कुकुम्बर में, ठीक है, आप पंपकिन्स में, या आपके जो मतलब वाटरमेलन्स में जो होते हैं, या ग्रेप वन ग्रेप वाइन्स में इंपॉर्टेंट रोल है स्टेम टेंड्रिल्स का। यहाँ पे क्या देखो आप देख सकते हैं एग्जाम्पल एनसीईआरटी के स्टेम टेंड्रिल्स होते हैं, ये क्या होते हैं, which develop from the axillary bud, are slender है, स्पाइरली क्वाइल्ड होते हैं, and help plant to climb such as in gourd, जैसे कुकुम्बर है, पंपकिन है, वाटरमेलन है, ग्रेप वाइन्स में क्या होते हैं, स्टेम टेंड्रिल्स होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। और एक्सिलरी बड जो होते हैं कुछ स्टेम में very very important, they are modified into woody straight and pointed thorns, ठीक है। ये किस में होते हैं, ये थॉर्न्स में जो होते हैं ये मॉडिफाई होते हैं। देखो यहाँ पे एक टाइम पे आपका एक्सिलरी बड क्या कर रहा है, वो आपके टेंड्रिल फॉर्मेशन कर रहा है, ठीक है, नंबर वन। और एक टाइम पे आपका एक्सिलरी बड्स क्या कर रहा है, वो आपके थॉर्न बना रहा है, ठीक है। देखो ओरिजिन दोनों का सेम है, हैविंग द कॉमन ओरिजिन, लेकिन फंक्शन दोनों का क्या हो गया, मतलब अलग अलग हो गया, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या है, ये होमोलोगस ऑर्गन का भी एग्जाम्पल आते हैं। स्टेम टेंड्रिल एंड थॉर्न्स होते हैं, they are arise from the, they are arise from the axillary bud, लेकिन they have the different function, hence they are the example of homologous organ. ये भी आपने याद रखना। देखो लिखा है यहाँ पे स्टेम जो होते हैं they are modified into woody straight and pointed thorn, और थॉर्न जो होते हैं कहाँ पाए जाते हैं, एग्जाम्पल याद रखना है अपने सिट्रस में, बोगनविलिया में जो होते हैं थॉर्न जो होते हैं पाए जाते हैं। और ये क्या करते हैं, ये प्रोटेक्ट करते हैं प्लांट को from browsing and grazing animals से, ये आपने याद रखना है, ठीक है। उसके बाद बोलते हैं यहाँ पे They protect plant from the browsing animal. Some plant, very very important, very very important, some plant of arid region, ऐसा एरिया जो कि मतलब जीरिक है, ड्राई एरिया है, सूखा एरिया है, वहाँ पे स्टेम कैसी हो जाती है बेटा, फ्लैट हो जाती है, फ्लैट हो जाती है, और उसके लीफ जो होते हैं स्पाइन में चेंज हो जाते हैं। और वहाँ पे जैसे एग्जाम्पल है ओपोंशिया, यहाँ पे स्टेम कैसी होगी, फ्लैट होगी, याद रखना यहाँ पे फ्लैट होगी, और उस स्टेम क्या होती है, फ्लैट हो जाती है, फ्लैशी हो जाती है, और वो फोटोसिंथेसिस का काम करना स्टार्ट कर देती है, ठीक है, वो फोटोसिंथेसिस का जो मतलब काम करना स्टार्ट करती है, एग्जाम्पल है ओपोंशिया। अगर वो फ्लैशी है और सिलिंड्रिकल है, सिलिंड्रिकल है तो यूफोर्बिया का एग्जाम्पल है, तो ये क्या करेंगे, ये क्लोरोफिल जो है मतलब कैरी करेंगे। जब ये क्लोरोफिल कैरी करेंगे तो ये क्या करते हैं, perform the function of photosynthesis. और ऐसी स्टेम को हम क्या बोलते हैं, इनको हम बोलते हैं फिलोक्लैड बोलते हैं, ठीक है, फिलोक्लैड हम इनको बोलते हैं, याद रखना ये चीज़। फिलोक्लैड्स में क्या होता है कि स्टेम कैसी होती है, या तो फ्लैट हो जाएगी, एग्जाम्पल है आपका ओपनशिया, या तो सिलिंड्रिकल हो जाएगी, एग्जाम्पल है आपका यूफोर्बिया, एग्जाम्पल है आपका यूफोर्बिया। और यहाँ पे क्या करती है, ये परफॉर्म करती है function of photosynthesis, and this type of the stem is called as a phylloclade हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फिलोक्लैड हम इनको बोलते हैं, याद रखना ये चीज़, ठीक है, इनको हम क्या बोलते हैं, फिलोक्लैड बोलते हैं। बाकी क्योंकि एग्जाम में आपके क्वेश्चन जो होते हैं यहाँ से बनते ही बनते हैं, यहाँ से क्वेश्चन बनते ही, ठीक है। उसके बाद देखो बेटा यहाँ पे क्या है कि या जैसे आपका नेक्स्ट है, देख वही है कि आपका वन, और कई बार क्या होता है कि स्टेम जो होती है, ये जो फिलोक्लैड है ना बेटा, ये अनलिमिटेड ग्रोथ शो करते हैं, ठीक है, अनलिमिटेड ग्रोथ होती है इनकी, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि एक और है इसमें एग्जाम्पल है क्लैडोड, ठीक है, क्लैडोड कहाँ होते हैं, ठीक है, cladode of that is ruscus and asparagus में होते हैं। यहाँ पे क्या होते हैं कि ये केवल और केवल लिमिटेड वाले ग्रोथ वाली स्टेम होती है, है तो वही कि फोटोसिंथेसिस कर रही है स्टेम, ठीक है, मतलब आपकी क्लोरोफिल इनमें आ गया, लेकिन में लिमिटेड वाली है। तो आपकी क्लैडोड क्या होती है, वन इंटरनोड लॉन्ग है, वन इंटरनोड लॉन्ग होते हैं, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि मतलब काम वही है, और यहाँ पे क्या होता है, वन इंटरनोड लॉन्ग फिलोक्लैड है, ऑफ स्टेम है, विच is leaf like होता है क्लैडोड, और क्लैडोड होती हैं ये भी फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। एग्जाम्पल है इनका रस्कस और रस्कस और एस्पेरागस जो होता है इसका एग्जाम्पल है, एस्पेरागस जो इसका एग्जाम्पल जो आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये हमने क्या पढ़ा, हमने टेंड्रिल्स के बारे में पढ़ लिया, थॉर्न के बारे में पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे आपके, जो है मतलब फिलोक्लैड और क्लैडोड के बारे में भी हमने स्टडी कर लिया। अब देखो यहाँ पे क्या होता है कि कई बार क्या होता है कि स्टेम जो होती है अंडरग्राउंड हो जाती है, स्टेम जो होती है कई बार अंडरग्राउंड हो जाती है। तो उस टाइम पे क्या देखने को मिलता है हमें, बोलता है कि यहाँ पे अंडरग्राउंड स्टेम जो होती है कुछ प्लांट की, जैसे ग्रास एंड स्ट्रॉबेरीज होती है, ग्रास जैसे साइनोडोन होगी आपकी दूब ग्रास है, या सेंटेलम जो आपकी है, क्या बोलते हैं ब्राह्मी ब्यूटी है, ठीक है, या स्ट्रॉबेरी है, ठीक है। तो कि जैसे मान लो कि अगर कैसे हो जाती हैं, जैसे ये अंडरग्राउंड है ना, जैसे ये आपका सरफेस है, यहाँ पे क्या होते हैं कि ये इस हॉरिजॉन्टली ग्रो करती हैं, इसके ऊपर रूट और लीफ जो होते हैं राज करना स्टार्ट करते हैं, फिर ये नई जगह पे चली जाएँगी, ठीक है। ये जो है मतलब ऐसे द्वारा लीफ और एडवेंटिशियल रूट जो होती हैं राइज होना स्टार्ट हो जाएँगी। तो ये जो आपकी जो ये जो स्टेम दिख रही है ना, बिल्कुल हॉरिजेंटल है, ग्राउंड के बिल्कुल प्लेन में चली हुई है, ग्राउंड के बिल्कुल पैरेलल में चली है, इसको हम बोलते हैं रनर। रनर कहाँ पाए जाते हैं आपके? रनर्स पाए जाते हैं आपके ग्रासेस में, स्ट्रॉबेरी में, ग्रासेस में, स्ट्रॉबेरी में, या आपके जो दूब ग्रास हो गई, या आपकी जो ब्राह्मी ब्यूटी होगी, ये क्या होती है यहाँ पे अंडरग्राउंड स्टेम जो होती है कुछ प्लांट की, जैसे ग्रासेस या स्ट्रॉबेरी में क्या होती हैं, spread to new niches and when older part जब डाई हो जाएगा तो प्लांट जो होंगे नए पार्ट से बनना स्टार्ट हो जाएँगे। ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो मतलब, अ, सेकंड जो होता है, जैसे कई ऐसे प्लांट है, मिंट है या जैस्मीन है, एक मिंट है और एक जैस्मीन है जो मतलब यहाँ सेम ऐसे ही होते हैं, लेकिन ये क्या करते हैं, ये जैसे मान लो कि ये सॉइल है, यहाँ से मिंट और जैस्मीन क्या होता है, एक पतली सी ब्रांच होती है, वो अराइज करती है एयरली और आर्क बनाती है ऐसे, और यहाँ से लीफ राइज हो जाएँगे, आपकी जो प्लांट बनेगा, यहाँ पे आर्क बनना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, आर्क बनना स्टार्ट हो जाएगा, यहाँ पे लीफ बनना स्टार्ट होगा। तो ये इस टाइप की जो स्टेम को हम बोलते हैं स्टोलन, इसको हम क्या बोलते हैं, स्टोलन बोलते हैं। कहाँ पाई जाती है, मिंट और, अ, जैस्मिन में। तो यहाँ पे क्या है, है तो रनर ही जैसी, लेकिन कैसी है, इसमें आर्क कंडीशन है। वो रनर जो थी वो पैरेलल थी, लेकिन यहाँ पे आर्क आ जा रही है, ठीक है। इसे मिंट और जैस्मिन जो आपके एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग जो होते हैं, मिंट और जैस्मिन में क्या होता है, एक पतली सी लेटरल ब्रांच होती है, बेस ऑफ स्टेम से अराइज होती है, एयरली ग्रो करती है सम टाइम में, आर्क डाउनवर्ड और टच करती है ग्राउंड को, उसको हम क्या बोलते हैं, स्टोलन्स बोलते हैं, ठीक है, स्टोलन हम बोलते हैं। तीसरे जो होते हैं आपके जो मतलब that is, uh, offset होते हैं, जैसे मान लो कि आपके एक्वेटिक प्लांट है, यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे ऑफसेट प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, ऑफसेट जो होते हैं मतलब प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, ऑफसेट जो होते हैं मतलब प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, ऑफसेट यहाँ पे प्रेजेंट होती है, ये, ये एक्वेटिक प्लांट में होती है, पिस्टिया या आपका ऐशोर्निया जो बोलते हैं, इस ये जो आपकी स्टेम इसको हम क्या बोलते हैं, ऑफसेट बोलते हैं, ठीक है, ये ऑफसेट है, ठीक है। तो ये भी क्या है आपके एक्वेटिक में पाई जाती है। देखो यहाँ पे कि आपके जो मतलब लेटरल ब्रांच होती है, शॉर्ट इंटरनोड होते हैं और ईच नोड जो होता है bearing rosette of leaves and tuft of root is found in aquatic plant like Pistia and Eichhornia. इनको हम क्या बोलते हैं, आपके जो मतलब ऑफसेट बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, ऑफसेट बोलते हैं। उसी तरह बनाना और पाइनएप्पल में या क्राइसेंथेमम में क्या होते हैं, लेटरल, लेटरल ब्रांच होती है वो ओरिजिनेट होती है, लेटरल ब्रांच होती है वो ओरिजिनेट होती है from the basals and underground portion of the main stem, grow horizontally beneath the soil and them then came out obliquely upward Give rise to a leafy shoot. तो जैसे बनाना में, पाइनएप्पल में क्या होता है, एक लेटरल ब्रांच होती है, मतलब राइज होगी लेकिन वो एकदम से ओब्लिकली जो है मतलब बाहर आ जाएंगी। जैसे बनाना कैसे होता है आपके, ऐसे होता है ना बनाना, ठीक है, इनमें बहुत सारी लीफ लगी होती है, तो यहाँ पे लेटरल ब्रांच राइज होगी, ठीक है, एकदम से बाहर आ जाएगी, एकदम से बाहर आ जाएगी, लेटरल ब्रांच होती है। और ये जो इसको हम क्या बोलते हैं, सकर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सकर्स बोलते हैं, जो कहाँ पाए जाते हैं, बनाना, ठीक है, बीपीसी करके या सीपीबी करके या पीवीसी करके तुम याद कर सकते हैं, शक्कर जो है मतलब पाए जाते हैं, ठीक है। ये सारे क्या हैं, ये मॉडिफिकेशन ऑफ the stem है, मॉडिफिकेशन ऑफ the stem है। जैसे हमने क्या पढ़ा कि आपके जो फूड स्टोरेज का काम कर रही है राइजोम, हमने पढ़ा वो हॉरिजॉन्टल जो है अंडरग्राउंड स्टेम है जो कि फूड को और वेजिटेटिव प्रोपगेशन में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। एग्जाम्पल आपका कुरकु, अ, आपका जो मतलब टर्मरिक है या आपका जो है कुक, इसको हम बोलते हैं कुरकुमा लौंगा, ठीक है, साइंटिफिक नेम होता है। उसके बाद जो मतलब जिंजीबर यानी कि जिंजर में भी राइजोम हमने पढ़े। कोलोकेशिया और अमोर्फोफेलिस में हमने जो है कॉर्म पढ़े, ठीक है। उसी तरह हम स्टेम टेंड्रिल हम पढ़ चुके हैं, थॉर्न के बारे में हम स्टडी कर चुके हैं। उसके बाद हमने फिलोक्लेडेड के बारे में पढ़ा, क्लेडोड के बारे में पढ़ा। उसका रनर्स कहाँ पाए जाते हैं, ग्रासेस स्ट्रॉबेरी में, सर साइनोडोन, दूब ग्रास वगैरह जिसमें पाए गए हैं, ब्राह्मी बूटी में पाए गए हैं रनर्स। उसके बाद मिंट और जैस्मिन में क्या होते हैं, स्टोलन्स होते हैं, ठीक है, मिंट जैस्मिन जो होते हैं स्टोलन्स, ठीक है। उस तरह पिस्टियाई कॉर्निया और, अ, लेमना वगैरह में क्या होते हैं, ऑफसेट पाए जाते हैं। और, अ, आपका पाइनएप्पल, बनाना और क्राइसेंथेमम में क्या होते हैं, सकर्स पाए जाते हैं, ठीक है, सकर्स पाए जाते हैं। ये भी क्या है, एडिशनल है, ठीक है। <clears throat> उसके बाद बेटा यहाँ पे एक नई टर्म आपने स-, सीखनी है कि कई जगह पे हम क्या करते हैं, यूज़ करते हैं थॉर्न, ठीक है, कई जगह पे हम यूज़ करते हैं स्पाइन, ठीक है, कई जगह पे हम यूज़ करते हैं ब्रिसल्स, ठीक है, ठीक है, ब्रिसल्स यूज़ करते हैं, कई जगह पे हम क्या यूज़ करते हैं, प-, पिकल, पिकल, प्रिकल यूज़ करते हैं। Thorns, spine, prickles and bristles होते हैं, क्या होते हैं, ये शार्प, पॉइंटेड, स्ट्रेट और कर्व हार्ड स्ट्रक्चर होते हैं जो कि प्लांट को ग्रेजिंग एनिमल से प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है, ग्रेजिंग एनिमल से प्रोटेक्ट करते हैं। तो थॉर्न वगैरह जो होते हैं, स्पाइन्स वगैरह, प्रिकल्स वगैरह, ब्रिसल्स वगैरह क्या होते हैं, ये शार्प होते हैं, पॉइंटेड होते हैं, स्ट्रेट होते हैं, कर्व होते हैं। ये जो होते हैं ग्रेजिंग एनिमल से क्या करते हैं, मतलब प्रोटेक्ट करते हैं और ट्रांसपिरेशन से भी प्रोटेक्ट करते हैं, याद रखना। लेकिन थॉर्न क्या होते हैं, थॉर्न जो होता है it is modified, uh, stem structure है, ये एक्सिलरी बड से राइज होता है। इसमें क्या होता है, वेस्कुलर सिलेंडर होता है, यानी कि जाइलम फ्लोएम इसमें प्रेजेंट होगा, जिनको सराउंड करने के लिए क्या होते हैं, थिन वॉल्ड सेल्ड या आपके bark of thin walled cells होते हैं इसमें प्रेजेंट होते हैं। इसमें क्या होता है, वेस्कुलर सिलेंडर जो होता है, वेस्कुलर जाइलम फ्लोएम जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं, जो कि आपके जो मतलब यहाँ पे जो मतलब थिन वॉल स्ट्रैंड के द्वारा क्या किया जाएगा, सराउंड किया जाएगा। स्पाइन भी क्या होते हैं, स्पाइन is the, देखो आपका थॉर्न्स होते हैं they arise from the axillary bud, लेकिन स्पाइन जो होते हैं they are, uh, arise from the modification of the leaf. Leaf जो होते हैं स्पाइन में चेंज हो जाते हैं, लीफ पार्ट भी हो सकता है जिसमें वेस्कुलर स्ट्रैंड हो सकता है या vascular strand without a beld और बार्क, या तो वेस्कुलर स्ट्रैंड तो होगा लेकिन कोई ब-, आपका जो मतलब बार्क यहाँ पे कोई थिन वॉल सेल प्रेजेंट नहीं होते हैं। प्रिकल्स होते हैं, ये केवल और केवल आपके जो मतलब प्रिकल जो होते हैं ये केवल और केवल आउट ग्रोथ होती है स्टेम की, ठीक है। लीव्स की जो होती है आउट ग्रोथ होती है, जिनके पास कोई जाइलम फ्लोएम नहीं प्रेजेंट होते, कोई वेस्कुलर सिलेंडर प्रेजेंट <coughs> नहीं होता है, ठीक है। और इनको हमें ईजिली जो है निकाल भी सकते हैं, ठीक है। ब्रिसल्स होते हैं ये स्टिफ हेयर होते हैं, हार्ड हेयर होते हैं जो कि थिक हो जाते हैं, क्योंकि किसकी वजह से, सिलिका और कैल्शियम कार्बोनेट की जो होती है यहाँ पे डिपोजिशन हो जाती है। इनमें भी वो ही है, सिंपल ही है, ब्रिसल्स होते हैं, स्टिफ हेयर्स होते हैं जिनमें डिपोजिशन होती है सिलिका और कैल्शियम कार्बोनेट की। तो ये आपका क्या था, स्टेम के बारे में हमने डिटेल में स्टडी कर लिया, ठीक है। उसके बाद हम स्टडी करेंगे लीफ के बारे में। लीफ के बारे में यहाँ से भी आपके क्वेश्चन बनते हैं। लीफ क्या होता है बेटा, एक लेटरल ओरिजिनली फ्लैट स्ट्रक्चर है जो कि स्टेम के ऊपर क्या करेगा, मतलब ये, अ, प्रोड्यूस होता, देख लो आपके लीफ जो है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, ये ऑब्वियसली मैंने क्या बताया था कि स्टेम के ऊपर नोड होते हैं, इंटरनोड होते हैं। तो नोड क्या होता है, ऐसा एरिया जहाँ से लीफ राइज करता है, जहाँ से लीफ राइज करता है उसको हम क्या बोलते हैं, नोड बोलते हैं। और इसके एक्सिल में क्या होता है, बड प्रेजेंट होता है, उस बड को हम क्या बोलते हैं, एक्सिलरी बड बोलेंगे। देख सकते हो आप लीफ जो है मतलब इसमें क्या होता है, इसके एक्सिल में क्या होता है, बड भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। उसको हम क्या बोलेंगे, एक्सिलरी बड बोलेंगे, ठीक है। ये लीफ पूरा का पूरा लीफ है, ठीक है। लीफ जो होता है कहाँ से राइज होता है, आपके शूट एपिकल मेरिस्टेम से राइज होता है। कहाँ से होता है ये राइज, ये शूट एपिकल मेरिस्टेम से जो है लीफ आपका राइज होता है, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। और कैसे लीफ कैसे अरेंज होते हैं, ये एक्रोपिटल सक्सेशन में याद रखना, ये लीफ जो होते हैं कैसे अरेंज होते हैं, ये एक्रोपिटल सक्सेशन में, यानी कि सबसे टॉप पे जो लीफ होगा वो कैसा होगा, यंग होगा, और सबसे बेस पे जो लीफ होगा वो कैसा होगा, मतलब वो आपका ओल्ड होगा। तो टॉप में जब लीफ आपका यंग होता है उसको हम क्या बोलते हैं, एक्रोपिटल सक्सेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको हम, एक्रोपिटल सक्सेशन हम बोलते हैं। They are the most important vegetative organs होते हैं, फोटोसिंथेसिस में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। और इसके तीन पोर्शन होते हैं, तीन पोर्शन होते हैं। Number one is called as the leaf base, जो कि स्टेम के थ्रू इसको अटैच करता है। फिर पेटियोल होता है और लीफ लैमिना या ब्लेड भी इसको हम बोलते हैं। लीफ जो है ना बेटा, स्टेम के थ्रू जो अटैचमेंट हो रही है किसकी वजह से हो रही है, लीफ बेस के ऊपर हो रही है। और लीफ बेस और पेटी आपके जो लैमिना को जो अटैच कर रही है स्मॉल फ्लेक्सिबल स्ट्रक्चर, उसको हम क्या बोलेंगे, पेटियोल बोलेंगे। और एक बड़ा ब्लेड जैसा स्ट्रक्चर उसको हम क्या बोलेंगे, that is called as the उसको हम लेमिना बोलते हैं, ठीक है। तो वही चीज़ है, लीफ जो है आपके स्टेम से लीफ बेस से अटैच होता है, और इस लीफ बेस के ऊपर क्या होते हैं, दो जो होते हैं small scale leaf like structure भी प्रेजेंट हो सकते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, स्टिप्यूल। अगर ऐसे लीफ में जहाँ पे स्टिप्यूल प्रेजेंट होता है उसको हम क्या बोलते हैं, स्टिपुलेट लीफ बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्टिपुलेट लीफ हम बोलते हैं, ठीक है। लेकिन देखो बेटा मोनोकोट में क्या होता है, मोनोकोट में जैसे मेज हो गया, शुगर केन हो गया, राइस हो गया, वीट हो गया, लीफ बेस जो होता है वो एक्सपेंड हो जाता है, ठीक है, इनटू ए शीथ। जैसे मान लो कि लीफ बेस क्या हो जाएगा यहाँ पे, जैसे मान लो स्टेम थी, या इस पे क्या होगा कि लीफ बेस जो होगा वो एक्सपेंड हो जाएगा और वो क्या करेगा, स्टेम को पार्शली जो है मतलब कवर करता है, ठीक है, पार्शली जो होता है कवर करेगा, ये भी आपने याद रखना है। लेकिन कि ये तो हो गया मोनोकोट की बात, लेकिन आपकी लेगुमिनेसी फैमिली, फलीदार पौधे जितने भी हैं उनमें क्या होता है, लीफ बेस जो होता है क्या करता है, वो सोलन बन जाता है। सोलन उसको हम क्या बोलते हैं, पल्वाइनस लीफ बेस होता है। कैसा होता है, पल्वाइनस लीफ बेस जो होता है प्रेजेंट होता है ऐसे <clears throat> कि ऐसा है, ये आपका ये स्टेम है और यहाँ पे सोलन लीफ बेस है, ठीक है, और यहाँ से राइज होता है। तो इस सोलन लीफ बेस को हम क्या बोलते हैं, that is called as the pulvinus. ये कहाँ होता है, लेगुमिनेसी फैमिली में पाया जाता है, ठीक है। पेटियोल क्या करता है, ये फ्लेक्सिबल होता है, ये क्या करता है कि <clears throat> leaf blade को होल्ड करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है, और विंड को भी फ्लटर करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है, और ये जो है मतलब लीफ के सरफेस के ऊपर फ्रेश एयर लेके आता है। लेमिना जो होता है ये ग्रीन है, एक्सपेंडेड पार्ट होता है, इसमें क्या होती है, वेन्स और वेनलेट जो होती हैं प्रेजेंट होती हैं, वेन्स और वेनलेट प्रेजेंट होती है। जो मेन when होती है उसको हम क्या बोलते हैं, मिडरिब होते हैं, और कुछ नहीं है इसमें क्या होता है, वाटर और मिनरल्स की सप्लाई जो होती है इसके थ्रू जा रही हैं, ठीक है। तो देखो अब, अब एनसीईआरटी अकॉर्डिंग देखते हैं, लीफ क्या है, जनरल लेटरल है, जनरली फ्लैट होता है, structure borne on the stem, ठीक है, it develop from the node, ये हमें पता है। इसमें क्या होता है, एक्सिलरी में क्या होता है, बड प्रेजेंट होता है, एक्सिलरी बड जो होता है बाद में ब्रांच में भी चेंज हो सकता है। लीफ ओरिजिनेट होता है शूट एपिकल मेरिस्टम से, और ये एक्रोपिटल ऑर्डर में क्या होते हैं, अरेंज होते हैं। They are the most important vegetative organ of for photosynthesis. एक टिपिकल लीफ के पास क्या होते हैं, तीन मेन पार्ट होते हैं, लीफ बेस है, पेटियोल है, लेमिना है, और leaf is attach to stem by a leaf base, किसमें, लीफ बेस में, and many bear two lateral small leaf like structure that is called as the stipule. और इन मोनोकॉट में क्या होता है, लीफ बेस कैसे हो जाता है बेटा, एक्सपेंड हो जाएगा, और ये क्या करेगा, सीथ जो है स्टेम को पार्शली या होली कवर कर सकती है। लेकिन लेगुमिनेसी में क्वेश्चन आया हुआ है ये, लीफ बेस कैसा होता है, सोलन बन जाता है, जिसको हम बोलते हैं पल्वाइनस, और पेटियोल जो होता है ये होल्ड करता है, ब्लेड ऑफ लाइट लॉन्ग होता है, थिन होता है, फ्लेक्सिबल होता है। पेटियोल अलाउ लीफ ब्लेड को फ्लटर करे विंड में, इससे क्या होता है, लीफ के सरफेस को कूल करता है, फ्रेश एयर को लीफ सरफेस पे लेके आता है। और लेमिना और लीफ ब्लेड जो होता है ग्रीन है, एक्सपेंडेड पार्ट है लीफ का विद वेन्स एंड वेनलेट, और there is usually ये मिडल प्रोमिनेंट when है which is known as the midrib. और वेन क्या करती है, आपके लीफ ब्लेड को सपोर्ट प्रोवाइड करती है, रिजिडिटी प्रोवाइड करती है, और साथ में वाटर, मिनरल्स और फूड मटेरियल का भी ट्रांसपोर्ट करती है हर एक सेल में। Shape, margin, apex and surface and एक्सटेंट ऑफ इंसीजन के बेसिस के ऊपर आपके लीफ जो है डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं, सिंपल या कंपाउंड हम पढ़ेंगे। उसके बाद क्या है कि विनेशन बेटा, विनेशन क्या होती है? विनेशन जो है इसमें अगर देखा जाए कि arrangement of veins and veinlet on the leaf lamina is called as the venation. उसको हम क्या बोलेंगे? विनेशन हम बोलेंगे। लीफ लैमिना में आपके कैसे अरेंजमेंट हो गई है, ठीक है, कैसी अरेंजमेंट हुई है वेन्स और वेनलेट की, उसको हम क्या बोलेंगे? विनेशन बोलेंगे। क्वेश्चन यहाँ से भी आता है। व्हेन वेनलेट्स जो होती है ना बेटा, जो वेनलेट्स जैसे मान लो कि आपका ये लीफ है, ये वेनलेट्स क्या कर रही है, ये वेनलेट्स होती है एक नेटवर्क फॉर्म कर रही है, क्या कर रही है? नेटवर्क फॉर्म कर रही है, तो इनको हम क्या बोलते हैं? Reticulate venation. Reticulate venation is the contrasting feature of a dicot leaf. Dicot leaf का ये कॉन्ट्रास्टिंग फीचर है रेटिकुलेट विनेशंस। और जब आपकी वेनेशन जो होती हैं, जब विनेशन जो होती हैं उसमें क्या होती हैं, वेन्स और वेनलेट्स जो होती हैं पैरेलली जो होती हैं मूव करती हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? पैरेलल विनेशंस बोलते हैं। और it is the contrasting feature of, contrasting feature of monocot. देख लो कि arrangement of veins and veinlet in the lamina of leaf is called as the venation. और when veinlet जो होती हैं they are going to perform network venation is called as the reticulate venations. और when the veins run parallel to each other within a lamina the venation is called as the parallel. और लीफ ऑफ डाइकॉट प्लांट के पास कैसी होती है? रेटिकुलेट वेनेशंस होती है। और पैरेलल वेनेशन जो होती है it is the characteristic feature of, characteristic feature of monocot. ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। उसी बेस के, के ऊपर क्या होता है कि जैसे आपका जो मतलब, अ, क्या बोलते हैं टाइप ऑफ लीफ भी आता है। देखो लीफ जो होता है दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं सिंपल और एक होते हैं कंपाउंड लीफ, ठीक है। ध्यान से सुनना है, ठीक है। आपके लीफ सिंपल कब होगा? जब लीफ लेमिना जो है ना बेटा, जब लीफ लेमिना यहाँ पे कंप्लीट है, जब लीफ लेमिना कंप्लीट है, जैसे ये मिडरिब है और ये क्या है मतलब ये आपकी जो वेनलेट्स हैं, ठीक है। लीफ लेमिना जो है मतलब कंप्लीट है, ठीक है। या अगर उसमें इंसीजन भी प्रेजेंट है, अगर उस लीफ लेमिना में अगर यहाँ देख सकते हो आप कि इंसीजन भी प्रेजेंट है, लेकिन इंसीजन क्या कर रही है, ये जो इंसीजन बनाई हुई है ना बेटा, ये मिड रिब को टच नहीं कर रही है, ये मिड रिब को टच नहीं करती है। इस टाइप के लीफ को हम क्या बोलते हैं, सिंपल लीफ बोलते हैं। सिंपल लीफ क्या होता है, जब लीफ लेमिना जो होता है एंटायर होता है, कंप्लीट होता है, अगर इंसीजन है भी है तो इंसीजन जो होती है मिड रिब को टच नहीं कर रही है, और यहाँ पे क्या होता है मतलब उसको हम सिंपल लीफ बोलते हैं। अगर इंसीजन, अगर इंसीजन जो होती है मिड रिब को टच कर रही है और आपके लीफ को जो है मतलब ये छोटे-छोटे लीफ लेट में जो है मतलब क्या कर रही है, जो मतलब छोटे-छोटे लीफ लेट में क्या करती है मतलब ये जो मतलब ब्रेक कर देती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं आपके जो मतलब कंपाउंड लीफ बोलते हैं, ठीक है। जब इंसीजन है लेकिन ये क्या कर रही है मिड रिब को नंबर ऑफ लीफ लेट में ब्रेक कर रही है, उसी को हम क्या बोलते हैं कंपाउंड लीफ जो है मतलब हम बोलते हैं, ठीक है। A leaf is said to be simple when leaf lamina is entire or when incised, incision does not Reach up to the midrib या breaking into number of leaflet, ठीक है। लेकिन the leaf इसका अगर जब इसको क्या करती है कि पहुँच जाती है और ब्रेक कर जाती है इसको नंबर ऑफ लीफलेट में, इसको हम क्या बोलेंगे, कंपाउंड बोलेंगे। और बड जो है ना हमेशा, बड जो है हमेशा सिंपल लीफ के एक्सिल में होगा, लीफलेट के एक्सिल में कभी भी ब्लड बड नहीं होगा। लीफ आपके जो मतलब बड जो है ना बेटा, bud is present in the axil of पोटी petiole in both simple and compound leaf but not in the axil of leaflet. जैसे आपके लीफलेट बनाई हुई ना बेटा, इनकी एक्सिल में नहीं होंगे आपके बड, ये केवल एक ही जगह पे होंगे जो कि कंपाउंड के एक्सिल में प्रेजेंट होते हैं या सिंपल लीफ के एक्सिल में प्रेजेंट होते हैं। और यहाँ पे मिडरिब को हमने क्या बोल दिया, रैकिस बोल दिया। यहाँ पे मिडरिब को हमने क्या बोल दिया, रैकिस बोल दिया। कंपाउंड लीफ जो होते हैं ये भी दो टाइप के हो सकते हैं, पिनेटली जैसे आपको दे रखा है, ठीक है, पिनेटली कंपाउंड लीफ है, ठीक है, या आपके जो मतलब या पामेटली पाम शेप के। In pinnately compound leaf a number of leaflets होते हैं, they are present on the common axis. यहाँ पे क्या है, कॉमन एक्सिस के ऊपर जो होते हैं आपके लीफलेट्स होती हैं प्रेजेंट हैं, ठीक है, और इसको हमने क्या बोल दिया, रैकिस, रैकिस बोल दिया, और जो कि midrib of a simple leaf को, जैसे नीम को मिडरिब को है रिप्रेजेंट करती है। पाम लीफ में क्या होता है कि आपका जो पेटियोल है, जैसे मान लो ये पेटियोल था, इसके टिप के ऊपर सारी लीफलेट्स होती हैं वो अटैच होती हैं, ऐसे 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 जो होती हैं, ये किस में होती है, सिल्क कॉटन में जो है पामेटली लीफ जो है मतलब प्रेजेंट होते हैं। कहाँ होते हैं, पामेटली लीफ जो होते हैं मतलब आपके सिल्क कॉटन में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, याद रखना सिल्क कॉटन वगैरह ये आपने यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो ये सारे क्या थे मतलब लीफ के टाइप थे। उसके बाद आता है आपका फिलोटैक्सी। क्या होती है फिलोटैक्सी? होती है अरेंजमेंट या pattern of arrangement of leaf on the stem is called as the, या ब्रांच, इसको हम क्या बोलेंगे, फिलोटैक्सी बोलेंगे। अगर बेटा, अगर आपके स्टेम के एक नोड से केवल और केवल एक नोड से केवल और केवल एक ही लीफ अराइज हो रहा है, उस टाइप की फिलोटैक्सी को हम क्या बोलते हैं, अल्टरनेट फिलोटैक्सी बोलते हैं। एग्जाम्पल याद रखने हैं, a single leaf arise at each node in alternate manner. जैसे चाइना रोज हो गया, China rose is a contrasting example है। यहाँ पे क्या होता है, एक नोड से क्या होता है, एक ही लीफ जो है राइज होता है। मस्टर्ड भी देख लो, या सनफ्लावर जो होता है उसमें क्या होता है, चाइना रोज, मस्टर्ड या सनफ्लावर में क्या होता है कि आपका जो है अल्टरनेट फिलोटैक्सी पाई जाती है। अपोजिट में क्या होता है कि एक नोड से दो लीफ अराइज हो रहे हैं। अपोजिट में क्या होता है, एक नोड से दो लीफ जो है मतलब अराइज हो रहे हैं, उसको हम क्या बोलेंगे, अपोजिट टाइप की फिलोटॉप फिलोटैक्सी बोलेंगे। एग्जाम्पल है Calotropis and guava, Calotropis and guava is the example of opposite type of phyllotaxy. अगर एक ही नोड से बहुत सारे लीफ जो होते हैं अराइज होते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, that is called as the आपकी whorl type of phyllotaxy. Alstonia, Alstonia जो है उसमें जो मतलब देखने को मिलती है ये एल्स्टोनिया में जो होते हैं ये ऐसी वर्ल टाइप ऑफ मतलब आपको जो मतलब फिलोटैक्सी देखने को मिलेगी, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। तो अल्टरनेट का एग्जाम्पल क्या है, चाइना रोज भी हो सकता है, ठीक है, मस्टर्ड हो सकती है, ठीक है। उसके बाद जो मतलब आपका क्या बोलते हैं, मस्टर्ड, चाइना रोज और सनफ्लावर प्लांट भी हो सकता है, ठीक है। या आपके ग्रासेस वगैरह भी क्या होती है, मतलब वो अल्टरनेटिव होती है। अपोजिट में अपने कैलोट्रोपिस और गुआवा हमने पढ़ लिया, ठीक है, या जामुन भी एग्जाम्पल है इसका। वर्ल में क्या होता है, नीरियम या एलोस्टोमिया, ठीक है, नीरियम और एलोस्टोमिया जो होते हैं इसके वर्ल के टाइप हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, उसके बाद यहाँ पे क्या होता है कि मॉडिफिकेशन ऑफ लीफ। लीफ का मेन काम क्या है, फोटोसिंथेसिस करना। देखो लीफ का मेन काम क्या है, फोटोसिंथेसिस करना। लेकिन कई बार क्या करती है लीफ जो होती है फोटोसिंथेसिस छोड़ के कुछ और काम लग पड़ती है करने। जैसे they are converted into tendril. जैसे कहाँ पे मैंने टेंड्रिल आपको कहाँ पढ़ाए, कहाँ हमने कुकुम्बर में पढ़े, ग्रेप वाइन में पढ़े, वाटरमेलन में पढ़े, लेकिन वो मॉडिफिकेशन थी एक्सिलरी बड की। लेकिन यहाँ पे ये मॉडिफिकेशन हो रही है आपकी किसकी, ये लीव की हो रही है। देखो ओरिजिन दोनों का डिफरेंट है, लेकिन यहाँ पे फंक्शन सेम हो गए, तो ये एनालॉगस ऑर्गन हो गए, ठीक है। They are converted into tendrils for climbing as a garden pea, जैसे आपका पाइसम सटाइवम है। या स्पाइंस में भी चेंज हो जाते हैं कैक्टस वगैरह में, ओपंशिया में लीफ जो होते हैं स्पाइन में चेंज हो जाते हैं प्रोटेक्शन के लिए, और फ्लैशी भी हो जाते हैं कहाँ पे, गार्लिक और आपके अनियन में फूड स्टोर करते हैं। लेकिन कुछ ऐसे प्लांट हैं जैसे ऑस्ट्रेलियन अकेशिया, ऑस्ट्रेलियन अकेशिया में क्या होते हैं, वहाँ पे लीफ जो होते हैं स्मॉल होते हैं, शॉर्ट लिव होते हैं, और पेटियोल, पेटियोल वहाँ पे एक्सपेंड कर जाती है, ग्रीन हो जाती है, और आपकी जो मतलब आपकी जो मतलब क्या करेगी, फोटोसिंथेसिस करना स्टार्ट करेगी, उसको हम बोलेंगे फिलोड। हम क्या बोलेंगे, फिलोड या क्लेडोफिल्स बोलेंगे, ठीक है। और कोई बार क्या होते हैं कि लीफ और कुछ ऐसे इंसेक्टिवोरस प्लांट है, पीचर प्लांट है, या आपके जिसको हम क्या बोलते हैं निपेंथिस बोलते हैं, वीनस फ्लाई ट्रैप होता है जिसको हम बोलते हैं डायोनिया, ये क्या करते हैं, ये इंसेक्ट को जो मतलब कैच करते हैं और डाइजेस्ट करते हैं, क्योंकि ये वो प्लांट होते हैं जो वहाँ पे ग्रो करेंगे जहाँ पे क्या होता है कि नाइट्रोजन की कमी होती है, और अपने नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए ये इंसेक्ट के ऊपर ईट करते हैं, ठीक है। तो देखो एनसीईआरटी में कि leaves are often modified to perform function other than photosynthesis, ठीक है, ठीक है। और यहाँ फॉर क्लाइंबिंग कन्वर्ट टेंड्रल्स में इनको चेंज कर दिया जाएगा, किस में, आपके पी में, पी में याद रखना है। और पीज में जैसे स्पाइन में डिफेंस कैक्टस और, अ, कैक्टस में और ओपंशिया में स्पाइन में चेंज हो गए, देख सकते हो आप। फूड में गार्लिक और अनियन में, ठीक है। और इन सम प्लांट ऑस्ट्रेलियन अकेशिया में क्या होते हैं, लीव्स होते हैं स्मॉल होते हैं, शॉर्ट लीव होते हैं, पेटियोल इन these plants होते हैं एक्सपेंड करते हैं, ग्रीन हो जाते हैं और सिंथेसाइज फूड। और leaves of certain insectivorous plants होते हैं, जैसे पीचर प्लांट्स होते हैं जिसको हम निम्पेंथिसिस बोलते हैं, वीनस फ्लाई ट्रैप बोलते हैं, ये इंसेक्टिवोरस प्लांट होते हैं, वहाँ पे मॉडिफिकेशन हो जाती है और ये इंसेक्ट को कैच एंड डाइजेस्ट करते हैं। तो this is all about your leaves. उसके बाद क्या आती है आपकी इनफ्लोरोसेंस। अब जो हम पढ़ेंगे that is called as the inflorescence. क्या होती है इनफ्लोरेसेंस, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चंस आते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। ए फ्लोरल, ए फ्लावर क्या होता है बेटा, एक मॉडिफाइड शूट होता है, ठीक है।
जहाँ पे क्या होता है कि शूट एपिकल मेरिस्टम जो होती है वो किसमें चेंज हो जाती है, फ्लोरल मेरिस्टम में चेंज हो जाती है, ठीक है। शूट एपिकल मेरिस्टम किसमें चेंज हो जा रही है, फ्लोरल मेरिस्टम में चेंज करती है, ठीक है। यहाँ पे इंटरनोड क्या करते हैं, वो इलोंगेट नहीं होते हैं, इंटरनोड्स होते हैं वो इलोंगेट नहीं होते हैं, ठीक है। और एक्सिस गेट कंडेंस और एपेक्स प्रोड्यूस करता है उस मेरिस्टम के different kind of floral appendages, जो क्या करेंगे मतलब successive node instead of leaves, वहाँ पे क्या करेंगे मतलब फ्लावर बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। जब आपकी शूट जो होती है मतलब फ्लावर में जो है मतलब मॉडिफाइड हो गई, इस ये क्या करती है इसकी इन जैसे इन्फ्लोरेसेंस क्या होता है कि arrangement of flower on the floral axis called as the inflorescence, कि आपके फ्लावर की जो है अरेंजमेंट कैसी है फ्लोरल एक्सिस के ऊपर, उसको हम क्या बोलेंगे, इन्फ्लोरेसेंस बोलते हैं। हो सकता है कि उस स्टेम के ऊपर केवल एक ही टाइप की जो है मतलब एक ही फ्लावर हो, इस टाइप की इन्फ्लोरेसेंस को हम क्या बोलते हैं, सोलिटरी इन्फ्लोरेसेंस बोलते हैं। वैसे तो इन्फ्लोरेसेंस आपकी डिफरेंट टाइप की होती है, सोलिटरी होगी, रेसिमोस होगी, साइमोस होगी, उसके बाद क्या होगा आपकी मिक्स टाइप की भी पाई जाती है या स्पेशलाइज्ड टाइप की इन्फ्लोरेसेंस भी पाई जाती है, ठीक है। तो इस यहाँ पे आपकी एनसीईआरटी में केवल और केवल हम दो ही इन्फ्लोरेसेंस के बारे में या तीन के बारे में डिटेल में स्टडी कर लेंगे, आपके इस, अ, रेसिमोस के बारे में, साइमोस के बारे में, स्पेशलाइज्ड भी हम पढ़ ही लेंगे, ठीक है। कि arrangement of flower on the floral axis होती है is called as the inflorescence हम बोलेंगे। और depending upon whether the apex get develop into a flower और कंटिन्यू टू ग्रो, यहाँ पे आपकी इन्फ्लोरेसेंस दो टाइप की। देखो क्या होता है कि आपका एपेक्स जो है मतलब ग्रो कर रहा है, जब आपका एपेक्स जो है ना बेटा ग्रो कर रहा है और फ्लावर जो होते हैं साइड साइड से आ रहे हैं, ठीक है, आपका एपेक्स ग्रो कर रहा है, ठीक है, और यहाँ पे फ्लावर कहाँ से आ रहे हैं, साइड साइड से फ्लावर जो है मतलब आपके आते चले जा रहे हैं, ठीक है। जब फ्लावर साइड साइड से आते चले जा रहे हैं तो इस केस में क्या होता है कि आपका प्लांट तो ग्रो कर रहा है, इसकी वजह से सबसे यंग फ्लावर कहाँ आया, आपके टॉप के ऊपर आया, सबसे ओल्ड फ्लावर कहाँ आया, बेस में आया। तो इस टाइप की जब अगर इन्फ्लोरेसेंस है तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसमें फ्लावर जो होते हैं एक्रोपिटल सक्सेशन में ग्रो करते हैं, ठीक है। और बोलने का मतलब क्या है, इस टाइप की इन्फ्लोरेसेंस को हम बोलते हैं रेसिमोस टाइप की इन्फ्लोरेसेंस हम बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, depending upon whether the apex get develop into a flower और continue to grow, two major type की इन्फ्लोरेसेंस होती है। Number one is called as racemose, ठीक है। रेसिमोस जैसे <clears throat> अगर देखा जाए भी डिफरेंट टाइप की होती है, अगर रेसिमोस होती है, ठीक है। जैसे आपका एग्जांपल दे रखा है यहाँ पे मस्टर्ड का दे रखा है एग्जाम, मस्टर्ड नहीं है, ठीक है, यहाँ पे एक प्लांट दे रखा है मस्टर्ड का, रेसिमोस इन्फ्लोरेसेंस का, ठीक है। जैसे हो सकता है डेल्फिनियम में, ठीक है, नॉर्मल डेल्फिनियम होता है, या आपकी जो मतलब सनफ्लावर में भी पाई जाती है आपकी रेसिमोस टाइप ही, अम्बल जो है मतलब प्रूनस वगैरह में, ठीक है, या कोलोकेशिया में भी आपकी मस्टर्ड में जो है मतलब सिंपली जो है मतलब किस टाइप की इन्फ्लोरेसेंस पाई जाती है, रेसिमोस टाइप ही पाई जाती है, ठीक है। लेकिन इन रेसिमोस में क्या होता है, टाइप ऑफ इन्फ्लुएंस में क्या होता है, मेन एक्सिस होती है, it is continue to grow into flower, और फ्लावर जो होते हैं वो एक्रोपिटल सक्सेशन में जो होते हैं वो ग्रो करते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है आपका ये साइमोस। साइमोस में क्या होता है कि मेन एक्सिस जो होती है it is change into flower में, उसके बाद फ्लावर जो है लेटरल से निकलेगा ये भी स्टॉप हो जाएगा, और यहाँ से निकलेगा ये भी स्टॉप हो जाएगा फ्लावर में, यानी कि बेस में जो फ्लावर होंगे वो यंग होंगे और टॉप जो के ऊपर जो फ्लावर होंगे वो कैसे होते हैं, मतलब यहाँ पे आपके जो फ्लावर होते हैं कैसे होते हैं, ओल्ड होते हैं। इस टाइप में क्या होती है, बेसिपिटल अरेंजमेंट होती है, और यहाँ पे क्या होती है, यहाँ पे मेन एक्सिस जो होती है वो टर्मिनेट होगी ये किसमें, फ्लावर में, और इसकी इसका मतलब क्या है, ये लिमिटेड इन ग्रोथ होती है, और इसमें क्या होते हैं, फ्लावर जो होते हैं वो आपके जो मतलब बेसिपिटल अरेंजमेंट में जो मतलब वो ग्रो करते हैं, बेसिपिटल अरेंजमेंट में जो मतलब ग्रो करते हैं, ठीक है। ये साइमोस है, साइमोस टाइप की इनफ्लोरेसेंस इसको हम बोलते हैं, ठीक है। इसमें आपका जैस्मिन वगैरह फ्लावर जो है वो आपका साइमोस शो करते हैं। उसके बाद क्या होता है बेटा, स्पेशल टाइप की भी इनफ्लोरेसेंस देखने को मिलती है। नंबर वन हाइपेनोथोडियम, याद रखना हाइपेनोथोडियम टाइप की जो है इनफ्लोरेसेंस कहाँ पाई जाती है, ठीक है। ये जो स्पेशल टाइप की इनफ्लोरेसेंस होती है फिग ट्री में, फिग में पाई जाएँगी। आपके पीपल के जो फ्रूट आप देखते हो ना छोटे छोटे, वो सारी इनफ्लोरेसेंस होती है, ठीक है। या बनियान ट्री आप देख लो, फिग देख लो, banyan tree, fig colour, fig ficus religiosa देख लो, या फिकस बेंगालिसिस देख लो, ये क्या है, हाइपेनोथोडियम जो है स्पेशल टाइप की इनफ्लोरेसेंस होती है। उसके बाद बर्टिसलास्टर होती है। बर्टिसलास्टर जो होती है आपकी तुलसी में पाई जाती है, सिलास्टर जो होती है तुलसी में पाई जाएगी। और तीस चौथी जो होगी आपकी, तीसरी जो होगी वो साइथियम होगी। साइथियम भी क्या है, एक टाइप की इन्फ्लोरेसेंस है, ये कहाँ पाई जाती है आपकी यूफोर्बिया में, यूफोर्बिया में जो मतलब ये पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है, यूफोर्बिया में पाई जाती है। तो this is all about your inflorescence. ये किसके बारे में है, इन्फ्लोरेसेंस। हमने क्या पढ़ा, इन्फ्लोरेसेंस आपकी वैसे तो पाँच टाइप की हो सकती है। सॉलिटरी, अगर केवल एक ही फ्लावर प्रेजेंट है उस एक्सिस के ऊपर तो उसको हम सॉलिटरी बोलेंगे। रेसिमोस, उसमें अनलिमिटेड ग्रोथ होती है और फ्लावर जो होते हैं आपके वो जो होते हैं एक्रोपिटल सक्सेशन में ग्रो करते हैं और जो है स्टेम की ग्रोथ होती चलती है। साइमोज जो स्टेम कैसी होती है, लिमिटेड होती है, स्टेम कैसी होती है, लिमिटेड होती है। और यहाँ पे क्या होता है मतलब जो मतलब फ्लावर्स होते हैं आपके जो मतलब वो बेसिपिटल मोड में जो है अरेंज होते चलते हैं। उसके बाद होती है स्पेशलाइज्ड, मिक्स भी होती है लेकिन हम उसको नहीं पढ़ेंगे क्योंकि आपके सिलेबस में नहीं है। स्पेशलाइज्ड में हमने तीन पढ़ी, नंबर वन हाइपेनोथोडियम जो कि फिकस रिलीजियस और फिकस बेंगालिसिस बनियान ट्री में पाई जाती है, और उसी तरह बर्टिसलास्टर तुलसी में या ओसिमम भी जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, उसमें पाई जाती है। और उसके बाद क्या है आपकी तीसरी होती है that is called as Cyathium जो कि यूफोर्बिया में पाई जाती है, this type of inflorescence. तो this is all about your जो है मतलब that is called as the inflorescence, ठीक है। तो this is the first part of your morphology and of flowering plant.